नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel quality content studio पर। तो दोस्तों हम पढ़ रहे हैं मध्यकालीन भारतीय इतिहास। और मध्यकालीन भारतीय इतिहास की श्रृंखला के अंतर्गत आज हम लोग कवर करने वाले हैं भक्ति आंदोलन से संबंधित इसके सभी महत्वपूर्ण फैक्ट्स को। दोस्तों भक्ति आंदोलन को हम लोग दो सेशन में यानी कि दो पार्ट में कवर करने वाले हैं, जिसमें कि पार्ट वन आज हम लोग कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आइए जानते हैं हम लोग भक्ति आंदोलन की इसकी समान जानकारी के संबंध में, जिसमें हम भक्ति आंदोलन की बेसिक जानकारी और बैकग्राउंड जानने का प्रयास करेंगे। बात करें दोस्तों भक्ति आंदोलन की, तो भक्ति आंदोलन दोस्तों दो शब्द से मिलकर बना है, भक्ति प्लस आंदोलन, जिसमें दोस्तों भक्ति का अर्थ होता है ईश्वर के प्रति पूर्ण समर्पण, यानी कि ईश्वर के प्रति पूर्ण समर्पित हो जाना ही भक्ति कहलाता है। एक्चुअली में दोस्तों देखें तो धर्म का अंतिम उद्देश्य होता है मोक्ष की प्राप्ति करना, यानी कि जन्म और मरण की माया से मुक्त हो जाना। और मुख्य रूप से दोस्तों मोक्ष की प्राप्ति के तीन साधन बताए गए हैं, यानी कि मोक्ष प्राप्त करने के तीन मार्ग बताए गए हैं। एक होता है ज्ञान, कर्म और भक्ति। इन तीनों में दोस्तों भक्ति जो है वो मोक्ष प्राप्ति करने का सबसे सरल मार्ग माना जाता है। इस प्रकार दोस्तों हम लोग कह सकते हैं कि मोक्ष की प्राप्ति करने के लिए ईश्वर के प्रति पूर्ण समर्पित हो जाना ही भक्ति कहलाता है। इसके अलावा दोस्तों भक्ति आंदोलन का अर्थ होता है मध्यकालीन में भक्ति द्वारा मोक्ष प्राप्ति करने के लिए जो आंदोलन चलाया गया था उसे भक्ति आंदोलन कहते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों हमने भक्ति का अर्थ जाना और जाना भक्ति आंदोलन का अर्थ। अब आइए दोस्तों हम लोग जानते हैं कि भक्ति आंदोलन मुख्य रूप से चलाया क्यों गया था, यानी कि इसका मेन पर्पस क्या था, इसका मेन उद्देश्य क्या था। बात करें दोस्तों भक्ति आंदोलन चलाया क्यों गया था, इसका मूल कारण क्या था, तो दोस्तों मध्यकाल में मुख्य रूप से हिंदू धर्म में दोस्तों अंधविश्वास और बुराइयां काफ़ी फैल गई थी। इन अंधविश्वासों और बुराइयों को दूर करने के लिए दोस्तों जो आंदोलन चलाया गया था उसे ही मुख्य रूप से भक्ति आंदोलन के नाम से जाना जाता है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि भक्ति आंदोलन के मुख्य रूप से दो मूल उद्देश्य थे। एक उद्देश्य यह था कि हिंदू धर्म में व्याप्त अंधविश्वासों और बुराइयों को दूर करने के लिए ये आंदोलन चलाया गया था। इसके अलावा दोस्तों हिंदू धर्म एवं समाज में सुधार करने के लिए और इस्लाम तथा हिंदू धर्म में समन्वय यानी कि भाईचारा बनाने के लिए यह आंदोलन चलाया गया था। भक्ति आंदोलन का दोस्तों सर्वप्रथम उल्लेख श्वेताश्वतर उपनिषद में मिलता है और इसकी विस्तृत व्याख्या दोस्तों गीता ग्रंथ में की गई है। इसके अलावा दोस्तों भक्ति आंदोलन का सर्वप्रथम प्रारंभ आठवीं शताब्दी में दक्षिण भारत में शंकराचार्य नामक कवि द्वारा किया गया था। शंकराचार्य दोस्तों एक अलवार संत थे और इसकी विस्तृत व्याख्या दोस्तों अलवार संत एवं नयनार संतों द्वारा की गई थी।
यानी कि दोस्तों हम लोग कह सकते हैं कि इसका सर्वप्रथम प्रारंभ किया था शंकराचार्य ने। कहाँ पर? दक्षिण भारत में। और पूरे भारत में इसको विस्तारित किसने किया था? अलवार और नैनार संतों द्वारा। अब आइए दोस्तों हम लोग जानते हैं कि अलवार और नैनार संत किसे कहा जाता है। तो दोस्तों अलवार संत उन संतों को कहा जाता था जो विष्णु भगवान पर मुख्य रूप से श्रद्धा रखते थे, यानी कि विष्णु भगवान पर श्रद्धा रखने वाले संतों को अलवार कहा जाता था। इनकी टोटल संख्या दोस्तों बारह थी। इन बारह संतों में दोस्तों एक नामना अलवार नाम के प्रमुख संत हैं जो कई बार एग्जाम में भी पूछे गए हैं, क्योंकि दोस्तों इन्होंने चतुर्वेद की रचना की थी। तो कई बार पूछा गया है कि चतुर्वेद के रचनाकार कौन हैं, तो नामना अलवार हैं। इसके अलावा दोस्तों अंडाल नाम की एकमात्र महिला इस बारह संतों में शामिल थी, जिसे दोस्तों दक्षिण भारत की मीरा भी कहा जाता है। तो ये कई बार एग्जाम में पूछा गया कि दक्षिण भारत की मीरा किसे कहा जाता है, तो दोस्तों इनका नाम था अंडाल। ये दोस्तों बारह संतों में से एक मात्र महिला अलवार संत थी, जबकि दोस्तों नैनार शिव भगवान पर श्रद्धा रखने वाले संतों को कहा जाता है। तो इस प्रकार दोस्तों भक्ति आंदोलन की हमने बेसिक जानकारी यानी कि समान जानकारी पढ़ी। और अब आइए दोस्तों हम लोग जानते हैं कि भक्ति आंदोलन में भक्ति के कितने मार्ग थे, यानी कि भक्ति की कितनी धाराएं थी। तो दोस्तों भक्ति की मुख्य रूप से दो धाराएं मानी जाती हैं, सगुण भक्ति धारा और निर्गुण भक्ति धारा। सगुण भक्ति धारा भी दोस्तों दो शाखा में विभाजित थी, रामाश्रयी और कृष्णाश्रयी। रामाश्रयी भक्ति धारा के दोस्तों प्रमुख कवि माने जाते हैं तुलसीदास और रामदास। ये दोस्तों आपसे पूछ लिया जाएगा कि कौन सा कवि रामाश्रयी या कृष्णाश्रयी भक्ति धारा के कवि हैं, तो आप इन कवियों के नाम याद रखिएगा, ये एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसी तरह दोस्तों कृष्णाश्रयी भक्ति धारा के कवि हैं वल्लभाचार्य, चैतन्य, मीराबाई और सूरदास। इसी प्रकार दोस्तों निर्गुण भक्ति धारा भी दो शाखा में विभाजित थी, ज्ञानाश्रयी और प्रेमाश्रयी। ज्ञानाश्रयी भक्ति धारा के दोस्तों कवि माने जाते हैं कबीरदास, रैदास, दादू मलिक और मलूक दास। इसी प्रकार दोस्तों प्रेमाश्रयी भक्ति धारा के कवि माने जाते हैं मलिक मोहम्मद जैसी। तो इस प्रकार दोस्तों हमने जाना कि भक्ति की कितनी धाराएं होती हैं और किस धारा में कितनी शाखाएं होती हैं और किस शाखा का कौन सा कवि है। अब आइए दोस्तों हम लोग जानते हैं प्रमुख संतों एवं उसके मत के संबंध में, यानी कि उनके सिद्धांत के संबंध में। जैसा कि दोस्तों हमने जाना कि मध्यकालीन इतिहास में अंधविश्वास और बुराइयों को दूर करने के लिए प्रमुख संतों और विद्वानों ने अपने अलग-अलग मत और अलग-अलग सिद्धांतों के द्वारा आंदोलन में भाग लिया था। तो दोस्तों इन संतों के मत या सिद्धांत से जोड़कर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे कि दोस्तों अद्वैतवाद का सिद्धांत दिया था शंकराचार्य जी ने और द्वैतवाद का सिद्धांत दिया था माधवाचार्य जी ने। और इसी प्रकार दोस्तों अद्वैतवाद और द्वैतवाद के कॉम्बिनेशन से एक सिद्धांत बनाया गया था जिसे द्वैताद्वैतवाद का सिद्धांत कहते हैं। ये सिद्धांत दोस्तों दिया था निम्बार्काचार्य जी ने। और इसी प्रकार दोस्तों अद्वैतवाद के विरुद्ध एक सिद्धांत प्रतिपादित किया था, उसे शुद्ध अद्वैतवाद के नाम से जानते हैं। ये सिद्धांत दिया था दोस्तों वल्लभाचार्य जी ने। इसी प्रकार दोस्तों विशिष्ट द्वैतवाद का सिद्धांत दिया था रामानुजाचार्य जी ने। तो इस प्रकार दोस्तों संत एवं उनके सिद्धांत के नाम भी हमें याद रखने हैं, क्योंकि ये भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। और अब आइए दोस्तों हम लोग जानते हैं कि भक्ति आंदोलन में जिन संतों और जिन विद्वानों ने भाग लिया था उनके संबंध में हम लोग एक एक करके क्रम से पढ़ेंगे। चलिए दोस्तों सबसे पहले आइए हम लोग जानते हैं शंकराचार्य जी के संबंध में। शंकराचार्य जी को दोस्तों भक्ति आंदोलन का जन्मदाता माना जाता है, क्योंकि भक्ति आंदोलन को दोस्तों सर्वप्रथम प्रारंभ किया था शंकराचार्य जी ने दक्षिण भारत में। शंकराचार्य जी का जन्म दोस्तों सात सौ अट्ठासी ईस्वी में हुआ था, उनकी मृत्यु हुई थी आठ सौ बीस ईस्वी में। शंकराचार्य जी को दोस्तों प्रच्छन्न बौद्ध के नाम से भी जाना जाता है, ये भी पॉइंट आपने याद रखना है क्योंकि ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है। शंकराचार्य जी का जन्म दोस्तों केरल के कलाडी नामक स्थान पर हुआ था, उनकी मृत्यु उत्तराखंड के केदारनाथ में हुई थी। शंकराचार्य जी ने दोस्तों द्वैतवाद का सिद्धांत दिया था, जो कि हम लोग पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। तो अद्वैतवाद का सिद्धांत दोस्तों शंकराचार्य जी ने दिया था। शंकराचार्य जी दोस्तों भक्ति की सगुण भक्ति धारा से संबंधित थे। इसके अलावा दोस्तों शंकराचार्य जी ने पूरे भारत में भक्ति आंदोलन को प्रसारित करने के लिए इन्होंने सबसे पहले पूरे भारत की यात्रा की और पूरे भारत में दोस्तों भारत की चारों दिशाओं में उन्होंने चार मठ स्थापित किए। अब दोस्तों आप कहेंगे कि ये मठ क्या होते हैं, तो, तो दोस्तों मठ उस स्थान या उस जगह को कहा जाता था जहां पर ये विद्वान ये अपने शिष्यों को उपदेश देते थे, शिक्षा देते थे। तो इस प्रकार दोस्तों शंकराचार्य जी ने भक्ति आंदोलन को प्रसारित करने के लिए भारत में चार मठ स्थापित किए थे। वे मठ हैं श्रृंगेरी पीठ या श्रृंगेरी मठ, पीठ या मठ एक ही बात है। ये दोस्तों शिव भगवान से संबंधित है और ये स्थित है कर्नाटक के मैसूर नामक स्थान पर। दूसरी है ज्योतिष पीठ, ये विष्णु भगवान से संबंधित है, ये स्थित है उत्तराखंड के बद्रीनाथ नामक स्थान पर। इसी क्रम में दोस्तों तीसरी पीठ है शारदा पीठ, जो कृष्ण भगवान से संबंधित है, ये गुजरात के द्वारका नामक स्थान पर स्थित है। और चौथी पीठ है गोवर्धन पीठ, जो उड़ीसा के पुरी नामक स्थान पर स्थित है। तो इस प्रकार दोस्तों शंकराचार्य जी ने भारत की चारों दिशाओं में चार मठ स्थापित किए थे। जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं कि भारत के उत्तरी भाग में बद्री नामक स्थान पर ज्योतिष पीठ स्थापित की गई थी। उसी प्रकार दोस्तों भारत के दक्षिणी भाग में कर्नाटक के मैसूर नामक स्थान पर श्रृंगेरी पीठ स्थापित की गई थी और पश्चिमी भाग में द्वारका नामक स्थान पर दोस्तों शारदा पीठ स्थापित की गई थी और पुरी की उड़ीसा में दोस्तों उन्होंने गोवर्धन पीठ स्थापित की थी। ये चार पीठ या चार मठ हैं जो एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं कि कौन सा पीठ या कौन सा मठ किस स्थान पर स्थित है, इसके संबंध में एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
और अब आइए दोस्तों हम जानते हैं रामानुजाचार्य जी के संबंध में। रामानुजाचार्य जी का जन्म दोस्तों हुआ था 1017 ईस्वी में, उनकी मृत्यु हुई थी ग्यारह सौ सैंतीस ईस्वी में। इनको दोस्तों विष्णु का अवतार माना जाता है। ये कई बार एग्जाम में भी पूछा गया है कि विष्णु का अवतार किसे माना जाता है, तो वो माना जाता है दोस्तों रामानुजाचार्य जी को। इसके अलावा दोस्तों विशिष्ट द्वैतवाद का सिद्धांत किसने दिया था या इस सिद्धांत का प्रतिपादक कौन है, तो ये हैं दोस्तों रामानुजाचार्य। रामानुजाचार्य जी ने दोस्तों विशिष्ट द्वैतवाद का सिद्धांत दिया था। ये दोस्तों सगुण भक्ति धारा के कवि माने जाते हैं। ये भी पॉइंट आपने याद रखना है। नोट पॉइंट में आपको याद रखना है कि द्वैतवाद का सिद्धांत माधवाचार्य जी ने दिया था, जबकि विशिष्ट द्वैतवाद का सिद्धांत रामानुजाचार्य जी ने दिया था। द्वैतवाद सिद्धांत दोस्तों किस क्षेत्र से संबंधित था, तो कर्नाटक क्षेत्र से संबंधित था। ये भी पॉइंट आपने याद रखना है। और अब आइए दोस्तों हमने जानते हैं निम्बार्काचार्य जी के संबंध में। निम्बार्काचार्य जी ने दोस्तों सन कादिर नामक संप्रदाय की स्थापना की थी। ये पॉइंट आपने याद रखना है। पूछा जा सकता है कि सन कादिर संप्रदाय के संस्थापक कौन हैं, तो निम्बार्काचार्य जी। इन्होंने दोस्तों दैत्य द्वैतवाद का सिद्धांत दिया था। तो दैत्य द्वैतवाद का सिद्धांत किसने दिया था, तो निम्बार्काचार्य जी ने। निम्बार्काचार्य जी दोस्तों सगुण भक्तिधारा के कवि हैं। इस प्रकार अब आइए दोस्तों हम लोग जानते हैं वल्लभाचार्य जी के संबंध में। वल्लभाचार्य जी से संबंधित दोस्तों दो पॉइंट है जो ज़्यादातर एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक यह है कि रुद्र संप्रदाय की स्थापना किसने की थी, तो वल्लभाचार्य जी ने। वल्लभाचार्य जी ने दोस्तों शुद्ध द्वैतवाद का सिद्धांत दिया था। याद रहे दोस्तों विशिष्ट द्वैतवाद का सिद्धांत अलग है और शुद्ध द्वैतवाद का सिद्धांत अलग है। तो शुद्ध द्वैतवाद का सिद्धांत वल्लभाचार्य जी ने दिया था। इसके अलावा दोस्तों विशिष्ट द्वैतवाद का सिद्धांत दिया था रामानुजाचार्य जी ने। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। इस वीडियो कंटेंट की पीडीएफ आप फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक take care and good bye.